नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Layer 3 Education में। और आज हम पढ़ेंगे हिंदी में तत्सम और तद्भव। मैंने आपको वर्णमाला पढ़ा दिया, संधि पढ़ा दी, समास पढ़ा दिए, उसके क्वेश्चन करा दिए। अब पढ़ेंगे आज अपन तत्सम और तद्भव। इसमें से आपके दो नंबर के क्वेश्चन कहीं नहीं जाते हैं, मतलब एक से दो नंबर के क्वेश्चन इससे पूछ लेता है। ये आपकी सारी एग्ज़ाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो आज मैं आपको ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिससे आप तत्सम और तद्भव पहचानने में बहुत ही आसानी होगी। तो चलते हैं अपने चैप्टर पे। तत्सम, तत्सम किसे कहते हैं? तत्सम दो शब्दों से मिलकर बना है, तत् प्लस सम, जिसका मतलब होता है उसके समान। किसके समान? तत् मतलब उसके और सम मतलब समान। तत्सम का मतलब होता है उसके समान, अर्थात संस्कृत के समान। ऐसे शब्द जो संस्कृत से सीधे आए और आज भी उसी रूप में प्रयोग किए जा रहे हैं। एक मिनट, तत्सम शब्द ऐसे शब्द जो संस्कृत में सीधे के सीधे आए और आज भी उसी रूप में प्रयोग किए जा रहे हैं। मतलब जो तत्सम है ना, ये जो संस्कृत में थे ऐसे के ऐसे ही शब्द हिंदी में आ गए। जैसे पहले संस्कृत में अग्नि कहते थे, आज भी अग्नि, वायु, सूर्य, पुत्र, ये जो संस्कृत में पहले बोलते थे ऐसे के ऐसे तत्सम में आ गए, तो उनको हम तत्सम कहते हैं। ठीक है। अब तद्भव, तद्भव किन्हें कहते हैं ये मैं आपको ऐसा ये बता दूं, उसके बाद आपको ट्रिक बताऊंगा तत्सम और तद्भव पहचानने की। तद्भव, तद्भव मतलब का दो अर्थ से बना है, तत् प्लस भव। इसका अर्थ होता है उससे होना, उससे होना, अर्थात संस्कृत शब्दों में परिवर्तित होकर बने शब्द, है ना। ऐसे शब्द जो निकले तो संस्कृत से ही, पर आज उनका रूप बदल गया। मतलब जो संस्कृत से निकले हैं ना और हिंदी में आए तो इनका रूप बदल गया है, तो इसको हम कहते हैं तद्भव। और तत्सम को, तत्सम मतलब वो शब्द संस्कृत से निकले और हूबहू ऐसे के ऐसे हिंदी में प्रयुक्त हो रहे हैं, तो उसे हम कहते हैं तत्सम। और तद्भव मतलब उद्भव, मतलब चेंज हो गए, बदल गए, तो उसे हम कहते हैं तद्भव। तत्सम मतलब शुद्ध रूप और तद्भव मतलब अशुद्ध रूप। देखो ये नियम है पहला, अगर किसी भी शब्द में क्ष, त्र और घ का प्रयोग होगा तो वह हमेशा तत्सम शब्दों में ही होगा। अगर किसी भी शब्द में अगर श आ जाए, त्र आ जाए और घ लिखा हुआ आ जाए तो वह हमेशा तत्सम में ही होगा। अब मैं आपको बता देता हूँ ये तत्सम और तद्भव। ये परीक्षा, ये श आ गया, ये श, इसका तद्भव होगा परीक्षा। रक्षण, ये श आ गया, इसका होगा रखना। रात्रि, ये त्र आ गया, इसका होगा रात। मतलब किसी भी वर्ड में, किसी भी अक्षर में अगर श, त्र और घ का प्रयोग होता है तो वह हमेशा तत्सम होता है। ठीक है। नियम नंबर दूसरा, अगर किसी भी शब्द में व हो, कौन सा ये वाला, तो वो होगा तत्सम, और अगर ये वाला व हो तो वो होगा तद्भव, है ना। अगर किसी भी शब्द में ये वेदना और विल विलप, अगर किसी भी शब्द में ये वाला ब हो तो वो होगा तत्सम, ये यहाँ गलत लिखा गया, ये ये विलव, और ये वाला हो तो वो होगा तद्भव, ठीक है। नियम नंबर तीसरा, अगर किसी भी शब्द में री आ जाए, री का प्रयोग होगा तो वो हमेशा तत्सम होगा। री मतलब एक तो ये अमृत में री, री है ना, आम चूर्ण, आश्चर्य और कृष्ण, ये मैं बता देता हूँ, ये री, अमृत ये री, आमचूर्ण ये री, आश्चर्य ये री और कृष्ण ये री। अमृत का तद्भव बनेगा अमीय, आमचूर्ण का तद्भव बनेगा आमचूर, आश्चर्य का तद्भव बनेगा अचरज, कृष्ण का तद्भव बनेगा किसान। अगर किसी भी शब्द में री आ जाए, श्रृंगार, अगर किसी भी शब्द में ट्रक, अगर किसी भी शब्द में री आ जाए तो आपको बिना सोचे समझे तत्सम लगा देना है। आखिरी है, अगर किसी भी शब्द में विसर्ग का प्रयोग होता है तो वहाँ होगा तत्सम, मतलब जहाँ पे भी दो बिंदियाँ दिख जाए आपको तत्सम लगाना है, और अगर चंद्र बिंदु दिख जाए तो वहाँ लगाना आपको तद्भव, ठीक है। अगर किसी भी शब्द में विसर्ग शब्द का प्रयोग होता है तो वो होता है तत्सम, और अगर चंद्र बिंदु लग जाती है तो वो होता है तद्भव, ठीक है। एक बार और बता देता हूँ तत्सम। देखो, अगर किसी भी शब्द में श, त्र और घ आ जाता है तो वो होता है तत्सम। किसी भी शब्द में श, त्र और घ का प्रयोग होता है तो वो होता है तत्सम। दूसरा, अगर किसी में व होता है तो वो तत्सम, और अगर ये ब होता है तो तद्भव। नियम नंबर तीसरा, अगर किसी भी शब्द में री आए, री का प्रयोग तत्सम शब्दों में ही होता है। एक और है, एक और नियम नहीं लिखा है, अगर किसी भी शब्द में, चौथा है ना विषय, अगर किसी भी शब्द में श आए तो वो होता तत्सम, और अगर यह श आए, देखो नियम नंबर पांचवा, अगर किसी भी शब्द में अगर यह श आ जाए तो वो होगा तत्सम, और अगर यह स आ जाए तो वो होगा तद्भव, ठीक है। अगर किसी भी शब्द में यह शब्द आ जाए श तो तत्सम, और यह आ जाए तो तद्भव। और मैं आपको इसके क्वेश्चन कराता हूँ। पहला क्वेश्चन है, निम्न में से तद्भव शब्द कौन सा है? शुभ, कर्पूर, बरसात या विवाह? बताए तद्भव।
तो हमारा आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी, बरसात। अगर किसी भी तत्सम में क्या बताया था? श, ये श तत्सम में आ गया, ये र, ये तत्सम में आ गया, ये विवाह, ये तत्सम में आ गया, है ना। तद्भव में क्या बताया था? ब, है ना, तो ये बरसात, ऑप्शन नंबर डी होगा। अगला क्वेश्चन, <coughs> तत्सम है, इनमें तत्सम बताएं कौन सा तत्सम है? ब्याह, बंदर, शुक या इनमें से कोई नहीं। बताएं तत्सम, ब्याह तद्भव है, बंदर तद्भव है, ये शुक तत्सम है। श बताया था, ये श, श तद्भव है ना, ये तद्भव, ये तद्भव और ये तत्सम। इसमें पहचानना कौन सा तत्सम है, तो मैंने बताया था आपको, ये श आ जाए तो तत्सम और ये श आ जाए तो तद्भव। क्वेश्चन नंबर तीसरा, तत्सम नहीं है, इसमें बताना किसमें तत्सम नहीं है? श्रृंगार, क्षत्रिय, रात्रि या सांवला। बताएं इन चारों में से तत्सम कौन सा नहीं है? रात्रि, क्षत्रिय, श्रृंगार और सांवला। बताएं। देखो री शी वाला बताया था, इसमें तत्सम है। क्षत्रिय श त्र घ बताया था, इसमें तत्सम है। रात्रि इसमें तत्सम है। तो तत्सम किसमें नहीं है? सांवला, ये स तद्भव में आता है। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, ये मैंने आपको आज तत्सम और तद्भव पहचानने की ट्रिक बताई है। इसके बाद मैं आपको इसके क्वेश्चन कराऊंगा सौ के लगभग, तो आपको इसका पूरा समझ में आ जाएगा। आपको ये ट्रिक कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। और आपको तत्सम और तद्भव मैंने जो ट्रिक बताई है इससे बाहर कुछ भी नहीं है, है ना। जो अगर आपको लग जाए कि वो तत्सम है तो आपको एक बार उसको देखना पड़ेगा। जो ट्रिक थी वो मैंने आपको बता दी है। आपको पुरानी किताबों में जो मैंने बताए हैं ये वाले एक बार देखना है और उनको सोल्व करना है। कल मैं आपको इसके पचास प्लस क्वेश्चन कराऊंगा तो आपको पता चलेगा। ये वीडियो अगर अच्छा लगे तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट और लाइक करें। उससे हमको पता चलता है कि हाँ आपको समझ में आया है। ठीक है, तो ये वीडियो आपको कैसा लगा मेरे को ज़रूर बताएं। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।